Good morning everybody. So today we will discuss about intellectually disabled child. तो इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड चाइल्ड किसे कहते हैं या मेंटली रिटार्डेड किसे कहते हैं? जिस जिसके एक ऐसा बच्चा जिसके दिमाग में न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हुए हों या उसको कहेंगे कि जो जो मतलब पढ़ नहीं सकता है, दिमाग की उसको कुछ प्रॉब्लम्स हैं, एजुकेशनली थोड़ा उसको पढ़ने में डिफरेंस मिलेगा, ना ही वो अपना डेली वर्क कर सकता है। कुछ बच्चे होते हैं जो ट्रेनेबल होते हैं, कुछ बच्चे जो होते हैं वो स्पीच डिसऑर्डर होता है जिसमें उनके बनावट में ये सब कॉजेज़ कैसे होते हैं, किस तरह से हम इसको देखते हैं, देख पाते हैं कि बच्चा मेंटली डिसेबल्ड है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि मेंटल डिसेबल मतलब क्या, कि इंटेलेक्चुअली वो पढ़ नहीं पाते होंगे, एजुकेशनल कुछ जो बच्चे होंगे वो आ, उसको थोड़ा मेहनत करवा के या उनको ट्रेनिंग दे के they can be teach, but कुछ बच्चे जो होते हैं वो नहीं पढ़ पाते हैं, मतलब सर सीवियर उनको प्रॉब्लम होती है उसके लिए। तो सबसे पहले हम डेफिनेशंस के बारे में जानेंगे। तो डेफिनेशन में कुछ चीज़ें जो है हम पढ़ेंगे, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। जैसे कि इस देख लो कि मेंटल डिफिशिएंसी एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हमारा जो मेंटल डेवलपमेंट वो कम हुआ होता है एंड वो किसी भी टाइम हो सकता है, मतलब बर्थ के टाइम पे भी हो सकता है, अर्ली चाइल्डहुड में भी हमें ये पता चल जाता है कि हम इंटेलेक्चुअली फंक्शन नहीं कर पा रहे हैं। मेजर बाय स्टैंडर्डाइज टेस्ट की इसीलिए हमें ये स्टैंडर्डाइज टेस्ट से पता चलता है कि हम डिसेबल हैं। Impair adaptations of daily demands, मतलब कि हम डेली वर्क हम कर नहीं पाते हैं, हमारे बिहेवियर में वो इंडिपेंडेंसी नहीं है आ, कुछ एज के बाद, क्योंकि हम कुछ मान लो कि हम फाइव सिक्स ईयर्स के हैं तब तक हम कोई हाइपर एक्टिव हैं, या मतलब वैसे शरारती बच्चे कहलाते हैं जो, वो हम कर सकते हैं, बट कुछ टाइम बाद जब एज अपर एज पे आ जाते हैं तब भी हम वैसे ही होते हैं, मतलब कुछ तो गड़बड़ है धैया। कहने का मतलब है कि जो मेंटली रिटार्डेड चाइल्ड होते हैं वो क्रॉनिक क्रॉनिक कंडीशन से होते हैं, मतलब बर्थ से ही उनका ये करैक्टरिस्टिक्स पता चल जाते हैं। तो हमें यही जानना होगा कि करैक्टरिस्टिक्स बर्थ से कैसे ये सिंड्रोम्स पैदा हो रहे हैं, कैसे वो इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड हो रहा है। तो हमें सबसे पहले मदर के बारे में, मदर की हिस्ट्री के बारे में पता होना चाहिए कि वो कैसा है, उसका जेनेटिक कैसा था, उसका कैसे, जिसकी वजह से ये बच्चा ऐसा हुआ है। तो सारा डिपेंड्स करता है कि मदर की हिस्ट्री के बारे में, मदर फादर की हिस्ट्री। तो उनका डायग्नोस होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले कि उनकी आइडेंटिफिकेशन हो, सो that कि उनके जो क्योर कर सकें, वो अपने जो आने वाली संतान है उसको क्योर कर सकें। तो कहने का मतलब है कि मेंटली रिटार्डेड children वो चिल्ड्रन होते हैं जो कि नॉर्मल चिल्ड्रन से अलग होते हैं, जिनका आईक्यू लेवल सेवेंटी से कम होता है, ठीक है? क्लासिफिकेशन देखें कि कौन कौन से इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड होंगे। जैसे कि मैंने अभी कहा कि सत्तर से जो नीचे होंगे, वो सारे मेंटली डिसेबल्ड होंगे। मतलब कि मेंटली रिटार्डेड कह लो इंटेलेक्चुअली डिसेबल कह लो, जिनकी न्यूरोलॉजी अच्छी नहीं है या अच्छी वर्क नहीं कर पा रही है। तो ये चार प्रकार के हो सकते हैं माइल्ड मॉडरेट और सीवियर और प्रोफाउंड माइल्ड जो होते हैं, जो जिनको हम थोड़ा सा मेहनत करवा के एजुकेशन दे सकते हैं। मॉडरेट जो होते हैं, वो उनको आ, उनको असिस्टेंस की ज़रूरत होती है। और जो सीवियर होते हैं उनको तो बिल्कुल नहीं कर सकते। वो सिर्फ़ अपना खाना पीना कर सकें तो वो भी बहुत बढ़िया है। माइल्ड और मॉडरेट को हम थोड़ा सा ट्रेन करके हम उसको कर सकते हैं बट नहीं हो पाता। प्रोफाउंड जो होते हैं वो बिल्कुल डल या इम्बिसाइल की कैटेगरी में आ जाते हैं जो ट्वेंटी फाइव के होते हैं। तो मतलब इसमें जो दो पार्ट्स हैं जो, वो है कि माइल्ड माइल्ड है मॉडरेट है। इन दोनों को ही हम ट्रेन कर सकते हैं अन्यथा हम इनको भी नहीं कर सकते। ये कुछ ट्रेनिंग की, के बाद हमें ये ऐसी चीज़ देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि माइल्ड जो होते हैं वो क्या होते हैं कि जिनका ये जो क्लासिफिकेशन है वो किसके बेसिस पे की गई है, वो इंटेलिजेंस टेस्ट के बेसिस पे की गई है कि उनका आईक्यू कितना होगा। आईक्यू मतलब इंटेलिजेंस क्वोशेंट कितना होगा। तो सिर्फ़ अस्सी परसेंट ऑफ़ जो है चाइल्ड जो है वो इसमें पाए जाते हैं माइल्ड रिटार्डेशन में। और ये ऑक्यूपेशन कर सकते हैं मतलब थोड़ा बहुत सीख सकते हैं इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड होते इनकी जो न्यूरोलॉजी होती है वो थोड़ी वीक होती है। Can be trained ठीक है नेक्स्ट मॉडरेट हो गया कि जो मॉडरेट जो होते हैं वो सिक्स परसेंट ही होते हैं और ये मोरोन या फीबल माइंडेड कहलाते हैं। उनको नाम है ये इनके। ये ट्रेनेबल होते हैं मेंटली इनको ट्रेन किया जाता है। तो आपको समझ में आया कि जो मॉडरेट रिटार्डेशन होती है वो वो एजु इसको ट्रेन ट्रेनिंग दे के बच्चों को ट्रेनिंग दे के इनको डेवलप किया जा सकता है। इनके अंदर कुछ क्वालिटीज़ लाई जा सकती हैं, जैसे कि एकेडमिक्स में ये अच्छा कर सकेंगे, कुछ सिंबल्स पढ़ पाएँगे, लर्निंग रिकग्नाइज कर पाएँगे, कुछ चीज़ें इसमें कैटर कर पाएँगे। इनके अंदर डेवलप हो जाती है क्योंकि मॉडरेट है, इनकी ज़्यादा ज़्यादा सीवियर नहीं है। जो सीवियर है ना, वो सिर्फ़ उनको बोलने में भी दिक्कत है, उनको समझने में भी दिक्कत है, उनको रहने में भी दिक्कत आती है। तो इनको ये इम्बिसाइल कहलाते हैं और ये थ्री परसेंट ही होते हैं। और इसमें जो है, ये अपना पर्सनल काम भी नहीं कर पाते, मतलब ये अपनी डेली लाइफ में जो खाना पीना होता है, जो सफ़ाई वगैरह, हाइजीन, वो भी नहीं कर पाते, सीवियर होते हैं। प्रोफाउंड तो सबसे बिल्कुल ही, ये तो डिपेंडेंट ही होते हैं। बट ये जो होते हैं ना, इसमें मतलब कह कह सकते हैं कि चल, पहले प्रोफाउंड आते हैं, बिल्कुल ही डल, मतलब कर ही नहीं पाते हैं, हम डिपेंडेंट हैं सब पे। सीवियर जो हो गया वो थोड़ा सा खुद मतलब।
अपनी डेली एक्टिविटीज़ को भी अगर इनको सिखाया जाए बार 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 और रिपीटेशन में तो भी सीखते हैं। और मॉडरेट जो होते हैं वो they are intellectual level five to six year old. उनके जो जो दिमाग हो, दिमाग का लेवल होता है ना, वो फाइव से सिक्स ईयर के बच्चे के समान होता है, चाहे वो कितने भी बड़े हो गए। और इनको ट्रेन किया जा सकता है स्कूल में। और मतलब इन, इनके अंडर कुछ सुपरविज़न में रहते हैं ये, ठीक है। और ये इंटेलेक्चुअल रिटार्डेशन किस तरह से होती है, मतलब कि क्या कॉजेज़ रहेंगे कि ये हो जाती है। तो मैंने पहले ही कहा कि जब एक औरत प्रेग्नेंट होने से पहले वो कैसी उसकी हिस्ट्री रही है, उसकी जेनेटिक्स कैसे रहे हैं, वो किस ब्लड ग्रुप की है, उसका ब्लड अच्छा भी है या नहीं है, मतलब उसको ब्लड टेस्ट और सारी सी टी स्कैन सब करवाए हुए हैं या उसको जो हिस्ट्री क्या है वो सब उसको पता होगी तो they can definitely diagnose the intellectually child उसका होगा। तो प्री नेटल होता है, प्री नेटल होता है ड्यूरिंग बिफोर the birth, कि सबसे पहले जब मतलब जो बच्चा होता है वो माँ के गर्भ में होता है, प्री नेटल कहलाता है। और हेरिडिटी बहुत सारी कंडीशंस हो सकती हैं। हेरिडिटी में जब बच्चा पेट में होता है तो कुछ कुछ ऐसी जो होते हैं ना एक्स एक्स क्रोमोसोम्स, किसी का बढ़ जाता है किसी का कम रह जाता है, तो ये सिंड्रोम्स पैदा हो जाते हैं। जब जो क्रोमोसोम्स हैं वो एक एक्स्ट्रा बढ़ जाता है, फोर्टी सेवन हो जाते हैं, होते तो फोर्टी सिक्स हैं, अगर एक एक्स्ट्रा हो गया तो ये डाउन सिंड्रोम पैदा हो जाता है, मतलब इसमें भी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी होगी। क्या होता है कि ज़्यादा हो जाए तो भी प्रॉब्लम है, कम हो जाए तो भी प्रॉब्लम है, और बैलेंस रहे तो ठीक है, मतलब तो बच्चा ठीक रहता है, उनका दिमाग ठीक रहता है। नहीं तो ज़्यादा हो जाए तो वो भी इंटेलेक्चुअली मतलब instead of forty six chromosome की जगह की क्या हो जाते हैं, फोर्टी सेवन हो जाते हैं। और इसी फोर्टी सेवन को क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है तो उसको क्या कहते हैं, trisomy twenty one. Trisomy twenty one इसका नाम है। Next we had Turner syndrome. इसमें भी क्या होता है कि ये जो होता है ना, जिसमें एक, एक एक्स जो होता है वो कम होता है, ट्वेंटी टू क्रोमोसोम्स है, एक एक्स है और उसके साथ एक एक्स कम होता है, तो ये एब्सेंस ऑफ एक्स, मतलब कि एक एक्स क्रोमोसोम जो होता है वो कम होता है, इसलिए ये सिर्फ फीमेल्स में पाया जाता है। और ये प्रॉब्लम जो होती है लर्निंग इम्पेयरमेंट कहलाती है। लर्निंग इम्पेयरमेंट मतलब कि हार्मोनल डिसबैलेंस की होने की वजह से ये जो एक्स एक्स वाई वाई है ज़्यादा, ये देखिए एक्स एक्स वाई जिसमें ज़्यादा हो जाता है तो ये लाइनफेल्टर सिंड्रोम कहलाता है। मतलब बहुत सारे सिंड्रोम्स हो सकते हैं जिसमें से हमने तीन ही पढ़े, जैसे कि एक डाउन सिंड्रोम हो गया, टर्नर सिंड्रोम हो गया और ये Klinefelter syndrome. Next we have कि मेटाबॉलिक और न्यूट्रिशन डिसऑर्डर्स, कि खाने की वजह से नहीं खाना मिला तो भी अगर मिल गया ज़्यादा तो भी। तो ये सारी कुछ साइंटिफिक टर्म्स हैं जो कि हमें पढ़नी चाहिए। आ गया आपका प्री नेटल कॉजेज मतलब कि ड्यूरिंग डिलीवरी टाइम क्या होता है कि जब डिलीवरी हो रही होती है औरत की तो क्या होता है कि उसमें आपको बच्चे उस टाइम पे ऑक्सीजन की कमी की वजह से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, उससे दिमाग में असर होता है न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाता है। प्री मेच्योर डिलीवरी हो जाती है, जैसे कि सी सेक्शन करवा के पहले ही डिलीवरी का हो जाना that means कि वो भी कहीं ना कहीं इंटेलेक्चुअली रिटार्डेड कर रहा है। Instrumental delivery mother got affected by the any disease at the time of birth क्या होता है कि जब बर्थ हो रहा होता है तब भी कुछ हाइजीनिक या कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए मदर को तो ये भी बच्चे को डिफेक्ट कर सकता है। हेड ट्रॉमा और इमोशनल शॉक भी कहीं ना कहीं ये इस कॉजेज रहते हैं किसके? प्री नेटल पेरीनेटल के। जो हमने पढ़ा था वो प्री नेटल था, ये पेरीनेटल मतलब ड्यूरिंग। और उसके बाद आता है लास्ट जो कि आफ्टर डिलीवरी होता है। आफ्टर डिलीवरी मतलब कि उसमें क्या प्रॉब्लम कॉज होनी पड़ती है कि ऐसी क्या कारण है जो आफ्टर डिलीवरी भी बच्चे को डिफेक्ट हो सकता है। तो ये एक्सीडेंट की वजह से, अगर मान लो कि उस टाइम एक्सीडेंट हो गया हो, मान लो न्यूट्रिशन मिल रहा हो कि अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है माँ को तो फिर बच्चे का भी असर डिफेक्ट हो सकता है। वायरल इन्फेक्शन हो गई हो उस टाइम पे किसी, जैसे कोरोना वाला सीन था। इन्फेक्शियस डिसीज जैसे रुबेला, मलेरिया, ये सब उस टाइम पे हो जाए तो that means ये उसको भी कॉजेज रहते हैं कि बच्चे को भी वो रहे। प्रॉपर हाइजीन नहीं हो, गंदगी हो, स्मेल स्मेल हो इर्द गिर्द तो वो भी कहीं ना कहीं वो आपको इंटेलेक्चुअल रिटार्डेड करती है चाइल्ड को। और बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि पॉइजनिंग, ये सभी चीज़ें क्या है कॉजेज़ थे, ये सारे कॉजेज़ थे जो कि हमें मेंटली रिटार्डेड बनाने में सक्षम है। तो ये अगर एक माँ को पता हो तो वो डेफिनेटली क्योर कर सकती है अपने during birth, after delivery, during delivery. तो ये सब चीज़ें हैं। नेक्स्ट है आइडेंटिफिकेशन, कैसे आइडेंटिफाई करेगी वो कि ये बच्चा रिटार्डेड है। तो डायग्नोसिस में कुछ पॉइंट्स हैं जैसे कि हिस्ट्री पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो हिस्ट्री, बच्चे की हिस्ट्री पता होगी तो डेफ बच्चे की नहीं, यहाँ की माँ की हिस्ट्री क्या है, पापा की हिस्ट्री क्या है। माँ की हिस्ट्री अगर मान लो कि उसको कोई डिसीज़ रहा है या उसकी फैमिली में किसी को वैसा रहा है तो वो चांसेस रहते हैं कि उस बच्चे में भी वो डिजीज़ आ सकते हैं। तो हिस्ट्री का जानना और उसको समझना और अंडरस्टैंड करना, उसके हिसाब से प्रिकॉशन लेना, that means ये डायग्नोस किया जाता है, आइडेंटिफिकेशन होती है कि ये इंटेलेक्चुअल डिसेबल होगा।
तो फिजिकली एग्ज़ाम फ़िज़िकल एग्जामिनेशन मतलब कि आपके शरीर का एग्जामिनेशन हो कि आपका कोई बॉडी पार्ट्स ऐसा तो नहीं है वैसा है तो उसकी वजह से बच्चे को भी न्यूरो न्यूरोलॉजिकल मतलब कि कोई आपको दिमागी कोई प्रॉब्लम तो नहीं। ब्लड यूरिन का टेस्ट भी ज़रूरी होता है क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं आपको बहुत सारी चीज़ें बता देते हैं। और छोटी छोटी चीज़ें हैं जैसे कि सीटी स्कैन हो गया, ये ये सब चीज़ें डायग्नोसिस, ये तो प्रैक्टिकल डायग्नोसिस की बात कर रहे हैं। जैसे कि अगर इंटेलेक्चुअली रिटार्डेड है बच्चा तो वो कैसे उसको पता चलेगा कि स्कूल में कैसे पता चलेगा? तो स्कूल में एजुकेशन असेसमेंट लिया जाएगा उसका, कुछ ऐसे लिखवाया जाएगा तो वो उल्टा सीधा लिखेगा, जैसे डिसलेक्सिया ये सब चीज़ें अगर सामने आती हैं तो डेफिनेटली बिहेवियर में प्रॉब्लम होती है उन बच्चों को, कुछ कर नहीं पाते, अपना पर्सनल काम खुद का नहीं हो पाता उनसे। ये ड्यूरिंग उनको सुधारा जा सकता है ड्यू टू वोकेशनल एडजस्टमेंट की तरह सोशल इनको वोकेशनल दिया जा सकता है, इनको कुछ एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं और मोटर एबिलिटीज़ के ध्यान रखा जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको हेल्प करेंगी इन द एजुकेशन प्रोविज़न. ठीक है, education provision for intellectual disable child कि एजुकेशन प्रोविजंस क्या हो सकते हैं बच्चे को जो मेंटली रिटार्डेड है। तो इंटेलेक्चुअली डिसेबल, तो ये आईक्यू के बेसिस पे हमने ये देखा कि जो माइल्ड मॉडरेट माइल्ड मॉडरेट और सीवियर प्रोफाउंड ये सभी क्या है, ये education pro care education care कर सकता है इस, इनकी, इन चारों कैटेगरीज की, है ना। आ, कुछ ग्रुप बना के, ग्रुपिंग करके, एजुकेशनल लेबल्ड जैसे कि माइल्ड मॉडरेट को हम पढ़ा सकते हैं। ऑब्वियसली जो सीवियर और प्रोफाउंड है वो कस्टोडियल होंगे, बट जो जो माइल्ड हैं वो मॉडरेट हैं उनको पढ़ाया जा सकता है, और जो जो मतलब थोड़े कम हैं, सीवियर प्रोफाउंड हैं, उनको कस्टोडियल मतलब कि उनको कोई एक्टिविटी के माध्यम से वोकेशनल हेल्प दी जा सकती है, सो that कि वो भी अपनी लाइफ में अपना सेल्फ वर्क ही कर पाएँ। Education program for education intellectual child disable, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। The education intellectual disable consider the education sense of instruction atmosphere, this is appropriate, ये हमने नहीं पढ़ना। तो ये सब चीज़ें हमें पता चल जाती हैं जब हम जब क्लास में ऐसा बच्चा कोई पढ़ रहा है जिसको आ ही नहीं रहा है, रीडिंग करना ही नहीं आ रहा है, उसको जब वो लिख ही नहीं पाता है, उसको समझ ही नहीं पाता है, कुछ हाइपर एक्टिव है, कुछ क्या है, मतलब क्या होता है कि ये सब बच्चे ईजिली डायग्नोस हो जाते हैं नॉर्मल स्कूल में। ये ड्यूरिंग बस टाइम तो नहीं होते, पर धीरे धीरे जब वो सिक्स ईयर्स सेवन ईयर्स के हो जाते हैं तो वो हम ईजिली डायग्नोस कर सकते हैं कोई भी चीज़ को। स्कूलिंग में मे बी डिले हो सकता है दो चार साल। और ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि घर का काम हो गया, अपना खुद का छोटी छोटी उनको हैबिट्स दिला सकते हैं सो कि वो अपना काम स्वयं खुद कर सकें और एजुकेशन प्रोग्राम। तो जैसे कि अभी हमने बात की कि जो ट्रेनेबल इंटेलेक्चुअली चाइल्ड है मतलब कि जो सीवियर सीवियर से ऊपर जो मतलब मॉडरेट हैं, उसको हम ट्रेन कर सकते हैं, कुछ स्किल सिखाकर, कुछ उनको जैसे कि इंडिपेंडेंट खुद खा सकें, अपना कपड़ा पहन सकें, अपना कपड़े धो सकें या अपना ब्रशिंग, अपना हेयर को ब्रश कर सकें कॉम्ब हेयर कर सकें, brushing teeth, using towel, hand ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें जो हैं कि जीवन में ये सब चीज़ें जो हम एक बच्चा खुद कर लेता है, ये भी खुद कर पाएँ, इंडिपेंडेंट कर पाएँ। तो ये चीज़ें सिखा सकते हैं जिसको बोलते हैं हम ट्रेनेबल इंटेलेक्चुअली डिसेबल। ठीक है, ये सब सोशल स्किल्स सिखा सकते हैं, जैसे ये कैसे लोगों को ग्रीट करना है, प्ले कैसे करना है किसी के साथ, और रोड के रूल्स कैसे फॉलो करने हैं। छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे कि ये डेली लाइफ लिविंग स्किल सिखा सकते हैं जिसको हम कह रहे हैं मॉडरेट। ऐसी सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं जब हम करते हैं। जब जो सीवियर होते हैं ना, उनको थोड़ा कष्ट होता ही है, बट एक स्पेशल एजुकेटर होता है उनके लिए जो कि उनको सिखाता है, समझाता है, अंडरस्टैंड करवाता है। तो ये जो बच्चे होते हैं ना, जो सीवियर वाले होते हैं, जो प्रोफाउंड होते हैं, उनको ना ही हम एजुकेट कर सकते हैं, ना पढ़ा सकते हैं, ना ही उनको एजुकेशनली ट्रेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये नॉन पब्लिक स्कूल सिस्टम में आएँगे, वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन इनको पढ़ाएगा, उनको रिहेबिलिटेट करवाएगा, उनमें हैबिट्स अडॉप्ट करवाएगा। तो इनके लिए ना ये मतलब उनको ना एक day hospital, day care centres और रेजिडेंशियल इंस्टीट्यूशन उनको दिए जाते हैं सो that कि वो अपना टेक केयर कर सकें। तो इनके ऊपर ना इन इनके ऊपर एजुकेशन प्रोग्राम बस इतना ही है कि वो सेल्फ स्किल लाइक खा सके खाना, पेशाब कर सकें और फिर अपना मुँह धो सकते हैं या क्लीन कर सकें बॉडी को। बस इतना ही कर लें तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, अचीवमेंट हो जाएगी। Next we have they must taught protect themselves health weather hazards harm. जैसे कि बहुत ठंडा है तो उनको ये पता होना चाहिए कि मैंने को स्वेटर पहनी है। <laughs> तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं जो कि क्या होता है कि न्यूरो न्यूरॉन्स स्विच हो जाते हैं, कभी ज़्यादा कभी कम, कभी होते ही नहीं हैं, कभी डिस्टर्ब, मतलब ये सब मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं, मतलब कि दिमाग में ही कहीं ना कहीं आपकी जो नाड़े न्यूरॉन्स होते हैं वो अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहे होते हैं, तो इसीलिए ये ये सब कॉजेज़ हो जाते हैं आपको। कभी कभी ये भी चीज़ें काफ़ी बड़ी लगने लगती हैं उन टीचर पेरेंट्स के लिए कि ये कैसे होगा। बट।
ये children सफ़र कर रहे होते हैं अपनी प्रॉब्लम से मतलब अपनी स्मूथ लाइफ इनको नहीं मिल पाती है फ्री नहीं रह पाते हैं, है ना? और वही है सेम अगेन एंड अगेन वही चीज़ बताई गई है कि ट्रेन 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 तो ये ट्रेनिंग जो होती है वो वो तो जब तक जब तक हम ना इसको इंक्लूड नहीं करेंगे पेरेंट्स नहीं समझेंगे टीचर्स नहीं समझेंगे कि हाँ इनमें कोई डिसऑर्डर्स हैं तो this is totally totally you know unexpected तो ये हमारे हाथ में नहीं है कि ये हो गया। वो हो गया है तो लाइफ में इनको जीना भी तो है। जो जीने के लिए चालीस पचास साल जो भी है, वो थोड़ा तो काम करने आए, उनको ऐसी आदत डलवानी ही पड़ेगी। तो एजुकेशन कैसा प्रोग्राम है कि इनको क्या ऐसी इंडिपेंडेंट कर पाएगा, कि इनको समझ पाएगा, इनको अंडरस्टैंड कर पाएगा। साथ में टीचर्स, पेरेंट्स का भी बहुत ही बड़ा रोल होगा। और ये ट्रेनेबल एजुकेशन डिसेबल children, ये तो हो गया कि सीवियर माइल्ड, सीवियर और प्रोफाउंड आ गए। और ये जो होते हैं जो जो माइल्ड और मॉडरेट, जिनमें थोड़ी सी क्वालिटीज़ ला सकते हैं, वो सीख सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, थोड़ा बहुत अपना ट्वेल्थ ट्वेल्थ तक थोड़ा तो बहुत उनको जीवन जीने आ जाता है, अपना काम खुद कर सकते हैं। ये वो लोग हैं। और ये जो लोग हैं वो बिल्कुल कर ही नहीं सकते, ये कर सकते हैं। इनके इनके थोड़े मतलब डिसऑर्डर्स होते हैं। समझ गए आप? ये थी हमारी मेंटल डिसऑर्डर की कहानी, जो कि मेंटल डिसऑर्डर नहीं, इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड चाइल्ड, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है और काफ़ी रोल प्ले करेगा आपकी एजुकेशन में कि अगर आप एक एजुकेटर हैं तो how you will how you will do some measures, taken measures for the intellectually disabled child. किस तरह से आपको पता ही होगा कि वो कौन होते हैं, कैसे होते हैं, उनका क्या उपचार है, क्या कॉजेज़ होते हैं कि वो ऐसे होते हैं, फिर उनको कैसे आप उनको डायग्नोज करोगे, कैसे उनको प्रोविज़न दोगे, क्या एजुकेशन में आप उसको क्या हेल्प करोगे। तो ये सारी चीज़ें एक चीज़ में आ जाती हैं, जैसे education of intellectually disabled child. तो इसमें मेन मेनली जो होते हैं कि डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम और ये सब इंडिपेंडेंट होता है आपकी न्यूरो न्यूरोलॉजी होती है, आपके दिमाग में जो न्यूरॉन्स होते हैं उनका अस्थिर होना ही क्या होता है, डिसेबिलिटी लाता है। और यही चीज़ आपकी मान लो कि कहते हैं ना कि जो नाड़ें होती हैं हमारे दिमाग की, जो नाड़ें होती हैं वो हिल चुकी होती हैं, या मतलब कि उसमें प्रॉपर प्रोटीन या प्रॉपर हार्मोन्स का प्रवाह नहीं हो पाता है तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी एक्टिविटीज़ वैसे वर्क कर रही हैं। कहते हैं कि हमारी जो शरीर की जो नाड़ियाँ होती हैं, वो हमारे दिमाग से कनेक्टेड होती हैं। अगर हमारा दिमाग ही स्वस्थ नहीं है, दिमाग में ही न्यूरोलॉजी सही नहीं चल रही है तो हमारा शरीर कैसे उसको परिपक्व करेगा, कैसे उसको समझाएगा? तो जो एक्शंस अभी हम कर रहे हैं, जैसे कि मैं अभी बोल रही हूँ कॉन्शियसली तो कॉन्शियसली ये हमारा जो न्यूरोलॉजी न्यूरॉन्स है हमारे दिमाग के, या हमारे दिमाग की जो नाड़ें कह लो, नाड़ें जुड़ी हुई हैं तो मैं यहाँ पे कॉन्शियस होकर बातें कर पा रही हूँ। अगर मेरी नाड़ें नहीं जुड़ी होती तो डेफिनेटली मेरी ये बोलने की कॉन्शियसनेस जो मैं कॉन्शियसली बोल रही हूँ, ये भी नहीं बोल पाती। मेरा कहने का मतलब है कि जो हमारे दिमाग ही स्वस्थ होगा, मस्त होगा, अग्न होगा तो कहने का मतलब है कि हम अपना काम इजीली कर पाएँगे। काम छोड़ के हम अपना मेंटल वर्क भी अच्छे से कर पाएँगे। मेंटल वर्क मतलब क्या? जो हम थिंक करते हैं, हम लैंग्वेज बोलते हैं, हम सीखते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, जो भी चीज़ें हम दिमाग से सोचते हैं, वो मेंटली डिसऑर्डर, मेंटल एबल होगा। अगर आपका दिमाग ही अच्छे से नहीं वर्क कर रहा, आपके न्यूरॉन्स ही अच्छे से वर्क नहीं कर रहे हैं या उसमें डिसबैलेंस है, तो क्या होता है कि हम मेंटली रिटार्डेड कहलाते हैं, जिसमें बहुत सारे हमने फैक्टर्स अभी पढ़े। और भी हम इसमें अपना ऐड करें तो ऐड ये कर सकते हैं कि जब माँ अपने बच्चे को जन्म देने वाली होती है तो सबसे पहले उसको जेनेटिक काउंसलिंग ज़रूर करवानी चाहिए, ताकि वो क्या करे, अपने आने वाली जो संतान है उसके लिए प्रिपेयर हो जाए दिमाग से ही, ताकि उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। उसकी हिस्ट्री, उसका सारा जो डाटा है, जो भी हिस्ट्री है, फिजिकल हिस्ट्री, वो एक डॉक्टर से सलाह लेकर वो अपना बेबी प्लानिंग करे, सो that कि वो इजीली वैसे बच्चे को ना जन्म दें या कुछ क्योर कर सकें डॉक्टर के कहने पे। ऐसा नहीं है कि लगे पड़े हैं और मतलब अंडरस्टैंड नहीं हो पाता है। ये एजुकेशन डिसेबल की वजह से होता है। हम जानते हैं कि ये जो बच्चे हैं वो डिपेंडेंट होते हैं, मतलब कि अपने काम खुद भी नहीं कर पाते हैं due to imbalance of neurons in the mind. तो हमें अपने जो माँ है उसको समझना होगा कि हमें जो भी मेरा आने वाली संतान है उसका अच्छे अच्छे से भरण पोषण हो। जैसे कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो पेरीनेटल जिसे कहते हैं इंग्लिश की भाषा में, पेरीनेटल टाइम में एक मदर को अपना न्यूट्रिशन, उसका जो भी कहने का मतलब है कि जो प्रिकॉशंस होती हैं वो लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है सो that कि कोई भी डिसएडवांटेज ना हो, कोई हैंडीकैप्सनेस ना हो। तो ये भी कहीं ना कहीं ये स्पेशल चाइल्ड में आ जाते हैं जब ये बच्चे पैदा हो जाते हैं और ये नहीं कर पाते हैं कोप अप या ये बहुत हाइपर एक्टिव होते हैं तो क्या होता है कि इन्हें फिर कुछ प्रोग्राम दिए जाते हैं या एजुकेशन प्रोग्राम दिए जाते हैं, जैसे कि स्पेशल एजुकेटर्स होते हैं इनके लिए, जो कि इससे ही डील करते हैं, इनकी ही स्टडी करते हैं और जो कि इंक्लूसिव स्कूल की कैटेगरी में आ जाते हैं। हमने वहाँ पे भी जब हम इंक्लूसिव स्कूल गए तो डेफिनेटली वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली जो कि इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड थे, जो कि माइल्ड कहलाते हैं, माइल्ड और जो कि मॉडरेट कहलाते हैं, माइल्ड और मॉडरेट, जिनको हम लिखवा के, पढ़ा के अंडरस्टैंड करवा सकते हैं, कोई चीज़ को समझा सकते हैं। और ये सारी चीज़ें जो है वो स्पेशल स्कूल में ही सिखाई जाती है। बच्चे को, बच्चे के साथ को को रिलेट करके या बच्चे को समझा के, है ना? तो बहुत सारे बच्चे हमने देखे वहाँ पे मेंटली डिसेबल्ड थे, जो कि माइल्ड और मॉडरेट ही थे। हमें सीवियर वाला कोई भी नहीं दिखा, क्योंकि सीवियर वाले को तो वो चल ही पाए तो वो भी बहुत बड़ी बात है। उसमें मोटर डिसेबिलिटीज़ मतलब कि शारीरिक कुछ डिसेबिलिटीज़ होती हैं, वो नहीं अपने शरीर को ही नहीं संभाल पाता। दूसरा वो अपना काम क्या ही कर पाएगा। तो कस्टोडियल नाम अलग अलग है बट सेम चीज़ है ये मेंटल डिसऑर्डर। तो ओवरऑल इसकी समरी अगर देखें तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि मेंटल डिसेबिलिटी किस वजह से होती है। पहली वजह यही है कि प्री नेटल और पोस्ट नेटल कॉजेज़ की वजह से ये चीज़ें होती हैं। और हो जाएँ तो हेरिडिटी वर्क कर रही होती है। हेरिडिटी क्या होती है कि हेरिडिटी से माँ बाप के जो क्रोमोसोम्स होते हैं ज़्यादा हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये चीज़ हो जाती है। जब ये हो जाती है तो फिर आ, कैसे आइडेंटिफाई करें? तो आइडेंटिफिकेशन जब वो नॉर्मल स्कूल में जाएगा तो वो ऑब्वियसली वो वहाँ पे कोप अप नहीं कर पाएगा नॉर्मल चिल्ड्रन के साथ। उसको लिखना नहीं आएगा, उसको उसको अलग ही कैटेगरी में चला जाएगा वो। पढ़ने नहीं आएगा, उसको समझ नहीं आएगा। कोई चीज़ मैम पाँच बार समझा रही तब भी उसको समझ में नहीं आएगा। तो ऐसा नहीं है। It can be cure ये क्योर किया जा सकता है। क्यों? इसकी एक स्पेशल एजुकेशन के माध्यम से। एक स्कूल होगा जिस पे स्पेशली इनके लिए ही टीचर्स अवेलेबल होते हैं जो कि हमें सिखाते हैं कि ये चीज़ ये चीज़ ये। तो कहने का मतलब है कि डिफरेंट डिफरेंट डिसेबिलिटी के लिए डिफरेंट डिफरेंट एजुकेटर्स होते हैं जो कि इनसे कोप करते हैं, इनसे मिलते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, इनकी स्टडी करते हैं और इनमें कैसे सुधार किया जा सके, इनमें कौन सी ट्रेनिंग दी जाए, इनको कौन सी स्किल इम्प्रूव की जाए सो that कि ये अपना काम स्वयं कर सकें। बस इतना ही होता है, सिंपल। तो ये थी हमारी एजुकेशन डिसेबल्ड children. तो ये hope you will like this video and bye, take care, see you soon.